थर्टीन सेंचुरी में यूरोप में एज ऑफ डिस्कवरी चल रही थी कि न्यू टेरिटरीज खोजी जा रही थी, क्योंकि यूरोपियन नेशंस के जितने भी काम थे वो ट्रेडिंग पर डिपेंड करते थे, यानी कि इकोनॉमी जो थी यूरोपियन नेशंस के वो ट्रेडिंग पर डिपेंड करती थी। और एशियन कंट्री इंडिया उनसे काफ़ी दूर था और उनको सी रूट का भी पता नहीं था। तो इंडिया के सी रूट्स खोजने के लिए सबसे पहले यूरोप के क्रिस्टोफर कोलंबस वेस्ट की तरफ निकले अपने जहाज़ से, लेकिन वो पहुंच गए अमेरिका और वहीं एक आइलैंड पर पहुंचे और उस जगह को आज के डेट में वेस्ट इंडीज़ कहा जाता है, क्योंकि उन्होंने समझा कि ये अमेरिका नहीं इंडिया है, इसीलिए उस जगह का नाम वेस्ट इंडीज़ अभी तक है। अमेरिका की डिस्कवरी के बाद europeans ने अमेरिका में कॉलोनी बनाना शुरू कर दिया और आज के डेट में अमेरिका में नेटिव अमेरिकन्स कम है और europeans ज़्यादा। कहें कि europeans ही खुद को अमेरिकन कहते हैं। सवाल ये है कि भारत के सी रूट्स को किसने खोजा? ईयर 1498 में vasco da Gama ने भारत के रूट्स को खोजा, क्योंकि भारत के रूट्स को खोजने के लिए उन्होंने अफ्रीका के रास्ता को अपनाया और अफ्रीका होते हुए इंडिया के कालीकट के सी पोर्ट पर उतरे और इस तरह vasco da Gama ने इंडिया के सी रूट्स की खोज की, यानी कि यूरोपियन नेशंस के एक खोजकर्ता vasco da Gama ने इंडिया के सी रूट्स की खोज की, ना कि इंडिया की।